ओम नमस्षिवाई जय भुले नाथ गो स्वामी तुलसी दास जी ने श्री राम चरित मानस में एक बहुत ही सुन्दर पंक्ती कही है कि एक घड़ी आधी घड़ी आधी से पुनियाध तुलसी संगत साधु की काटे कोटी अपराध वो दिन कैसा आएगा जब प्रभु पकड़ेंगे हाथ दया कर प्रभु बिठ लाएंगे चर्ण कमल के पास प्यारे दर्शपों एक प्रशन बहुत समय से हमारे बहुत सारे भगतों ने हमसे पूछा था कि गुरु जी जैसे हम अपनी घर पर पूजा पाठ करते हैं तो हमें कितनी देर पूजा पाठ खरना चाहिए बड़ा ही सुन्दर प्रशन है और आज के समय के अनुसार ये एक जरूरी भी हो जाता है क्योंकि आज कल की जो लाइफ है बहुत भागदोड़े वाली लाइफ हो गई है मनुष्यों के पास सभी काम करने के लिए समय है लेकिन बड़े दुख से कहना पड़ता है कहीं न कहीं भजन का समय किसी के पास नहीं है खुद की भी मैं अगर बात करता हूँ तो हम तो चलो पूजा पाठ करते हैं किसी के लिए नवरात्रों में पूजा शंकर जी की पूजा लेकिन घर पर जो पूजा पाठ हम करते हैं उसका भी हमारा एक नियम होना चाहिए हमारी माताई हैं कुछ हमारे भाई हैं जिन्होंने हमसे प्रश्ण किया था कि गुरू जी अगर हम अपने घर पर पूजा करते हैं तो कितनी देर हमें पूजा करनी चाहिए प्यारे साथियों जब तक रहेगी जिन्दगी फुर्सत ना होगी काम से कुछ वक्त ऐसा निकाद बंदे प्रेम कर ले श्री नाम से अर्थात एक बात आप नोट कीजिए आज के टाइम के बता रहा हूँ हम सब के पास सारे काम करने के लिए टाइम है लेकिन भजन हम भजन का जो समय होता है उसमें कहीं ना कहीं पूजा का जो समय होता है उसमें कहीं ना कहीं हम कटोती करते हैं आप देखिए अगर आपने भोजन करना है तो आपको पता है कि मैंने भोजन करना ही करना है लेकिन अगर आपको कहीं जाना पड़ जाता है मान लेजिए किसी की शादी में जाना पड़ रहा है लेकिन वो समय आपकी पूजा के साथ पूजा का जो समय है उसके साथ मैच हो रहा है तो हो सकता है कि आप अपनी उस दिन की पूजा शायद छोड़ दे और उस जगह में विवाह में जाना आप जरूरी समझे मैं ऐसा नहीं कहता कि विवाह में जाना जरूरी नहीं है लेकिन उसके लिए हम अपनी भगती क्यों छोड़े उसके लिए हम अपनी पूजा क्यों छोड़े ये भी मैं आज आपको बिताऊंगा कि प्रतेक मनुश्य को कितनी देर प्रती दिन भजन जरूर करना चाहिए नमश्कार मैं पंडित नितिन शास्त्री आप सभी दृष्षकों का आज के एपिसोड पर हार्दी को स्वालत करता हूँ उमीद है आप सभी स्वस्थ होंगे भगवान भोले नाथ की क्रिपा आप सभी के ऊपर बनी रहें आज के एपिसोड को स्टार्ट करने से पहले सभी भक्त हाथ योड़ करके भगवान भोले नाथ को प्रणाव करेंगे ओम्त्रियंबकम्यजामहि सुगंधिम्पुष्टी वर्धना उर्वार उमिवबंधना ब्रित्यूर मुक्षियमा ब्रता बोले शंक्तर भगवाने की छे राधि राधि मित्रों गोष्वामी तुलसी दास जी की जो पंक्ति मैंने आपको शुरू में सुनाई थी कि एक घड़ी आधी आधी से पुनियाद तुलसी संगत साधू की काटे कोटिय प्राद आपका जो प्रशन था कि हमें भजन कितनी देर करना चाहिए गोष्वामी तुलसी दास जी ने कहा है कि प्रतेक मनुश्य को हर दिन कम से कम एक घड़ी सुबह एक घड़ी शाब को भजन जरूर करना चाहिए एक घड़ी कितनी होती है चोबिस मिनट की चोबिस मिनट सुबह चोबिस मिनट शाब को प्रतेक मनुश्य को भजन करना चाहिए स्पैसिफिक किसी एक दो या पाच दस के लिए नहीं सभी के लिए चोबिस मिनट सुबह चोबिस मिनट शाब को ओम नमा शिवाए ओम नमो भगवते वासुदेवाए या गैतरी मंत्र जो भी आप करते हैं वो जाप आपको करना चाहिए लेकिन अब कई भकतों का प्रशनाई का गुरू जी इतना समय नहीं हो पाता कि चोबिस मिनट सुबह चोबिस मिनट शाम को हम देश के तो तुलसी दाजली ने कहा है कि एक घड़ी आधी कि अगर चोबिस मिनट का समय नहीं है तो उसकी आधी कर देगी बारा मिनट सुबह बारा मिनट शाम को, इतना तो मनुश्य को भजन करना चाहिए, लेकिन अब कई वक्त कहते हैं कि गुरुजी, बारा मिनट का समय निकालना थोड़ा मुश्किल है, अब क्या करें? तो बो स्वामी तुलसी दाज जी निकाहा है, एक घड़ी आधी, आधी से पुनी आध, अर्थात अगर बारा मिनट का समय भी नहीं है, तो प्रतेक मनुश्य को कम से कम, छे मिनट सुबह, छे मिनट शाम को, इतना तो भजन करना ही पड़ेगा, इसके आगे अब कुछ नहीं, क्योंकि मनुश्य का जो जनम मिला है, वो किस लिए मिला है, क्या केवल भोजन करने के लिए, क्या केवल एश और आराम के लिए, क्या केवल बच्चे पैदा करने के लिए, नहीं, क्योंकि फिर तो पशु में और हम मनुश्यों में, कोई फर्क ही नहीं रहा, हम भोजन करते हैं पशु भी भोजन करते हैं हम आराम करते हैं पशु भी आराम करते हैं हम बच्चे पैदा करते हैं पशु भी बच्चे पैदा करते हैं लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए हम भजन कर सकते हैं मनुष्य को जो है ज्यान विवेक है भजन कर सकता है लेकिन पशु जो है भजन नह तो प्रतेक मनुश्य को भजन जरूर करना ही चाहिए क्योंकि हम अपना जीवन जी रहे हैं कि कई वार हमसे जाने अंजाने कुछ पाप हो जाते हैं जिनका प्रयश्चित नहीं हो पाता लेकिन जब हम सुबह शाम भगवान का नाम लेते हैं तो भगवान का नाम लेने से हमारे जाने अंजाने जो पाप है वो धीरे धीरे कटते जाते हैं जिसके कारण हमारी लाइफ में हमारे जीवन में परमात्मा का शिर्वाद बना रहता है और दूसरा हमें दैविय सहायता की भी प्राफ्टी होती है और हमारी कोई भी कारियर बिगड़ते नहीं है मनुष्य को बहुत सोच समझ कर कारिय करना चाहिए क्योंकि ऐसे ही नहीं हमें मनुष्य का जनम मिल गया 84 लाक योनिया उनमें भटकने के बाद फिर कहीं जाकर ये नर्देख प्राप्त होती है इसलिए बारम बार उस परम्पिता परमात्मा सचिदानंदरूप का हमें ध्यार करना चाहिए क्ये है परमात्मा पता नहीं हम तो क्या कीड़े मकोड़े होते लेकिन आपका इतना शुक्रिया कि आपने हमें इस सुंदर तन से नवाला परमात्मा का जितना शुक्रिया किया जाए उतना कम होता है मनुष्य का जर्म मिलना बहुत सुभग्य और आपके कोई बहुत पुन्य करम है जिनकी वजह से ये मानम रूपी देह आपको प्राप्त कोई है अगर एपिसोड अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर जरूर करेंगी जय पुने नाथ